Shri Sumedhanand Saraswati ji.
धन्यवाद सभापति महोदया। आज मुझे लोक परीक्षा अनुचित साधन निवारण विधेयक 2024 पर बोलने का अवसर प्राप्त हुआ है। मैं सबसे पहले तो माननीय प्रधानमंत्री जी और आदरणीय मंत्री श्री जितेंद्र जी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करूंगा। बहुत लंबे अरसे के बाद 1944 में कोई बिल इस प्रकार का आया होगा और उसके बाद परीक्षाओं में अनुचित संसाधनों के लिए कोई बिल आया है तो बहुत लंबे समय के बाद में आया है, 80 साल के बाद। मैं निवेदन करना चाहूँगा कि मुझे सबसे पहले तो इस बात की प्रसन्नता भी है और एक एहसास भी ऐसा हुआ है कि ये बिल बहुत पहले आना चाहिए था। कारण यह है कि मैं जिस प्रदेश से आता हूँ, राजस्थान से, सभी वक्ताओं ने लगभग राजस्थान की चर्चा की है। लगातार 5 साल के अंदर 17 पेपर लीक हुए और मैं जिस लोकसभा क्षेत्र से आता हूँ, सीकर से, कोटा के बाद में यदि कोई Education हब है जहाँ 2 लाख स्टूडेंट पढ़ता है और स्कूल Education, कॉलेज Education के साथ साथ में बड़ी बड़ी कोचिंग है, एक एक कोचिंग के पास 40-40, 50-50 हज़ार विद्यार्थी हैं। माननीय मंत्री जी ने ठीक कहा, कई साथियों ने यह शंका व्यक्त की थी कि इस बिल में कहीं विद्यार्थी तो हानि नहीं पहुंचेगी, लेकिन विद्यार्थी तो नकल अंदर बैठ करके क्या कर सकता है। समस्या इस बात की थी कि विद्यार्थियों के ओट के अंदर इस प्रकार की संस्थाएं जो नियोजित तरीके से नकल करवाती थी और इसलिए राजस्थान के अंदर तो SIT गठन करनी पड़ी है और 20 से अधिक लोग अभी गिरफ्तार हो चुके हैं और अब एक लंबी लंबी श्रृंखला है, एक से एक व्यक्ति, एक से एक के तार जुड़े हुए हैं, किसने पेपर को लीक करवाया, किसने कहाँ पर पहुंचाया, किसने कैसे जोड़ा, तो ये एक सिलसिला बन गया इस प्रकार का। और आवश्यकता बहुत ज़रूरी इस बात की थी कि इस प्रकार की जो संस्थाएं हैं, मैं देखता हूं कि बच्चे मेहनत करते हैं, परीक्षार्थी मेहनत करते हैं और मेहनत करने के बाद में वो गरीब बाप जो अपने बच्चे को पैसा दे करके पढ़ाता है, मेहनत करता है। हमारे यहाँ पर एक बच्चे ने सुसाइड किया, वो बच्चा नोट लेकर के गया कि मेरे पिता ने मुझे 2 साल पढ़ाया, मजदूरी करके पढ़ाया, ज़मीन पर लोन लेकर के पढ़ाया, लेकिन मैं जब एग्ज़ाम देने के लिए गया तो मुझे सूचना मिली कि पेपर आउट हो गया। हमारे हनुमानगढ़ जिले की भादरा तहसील का एक छात्र था, उस छात्र ने सुसाइड नोट में ये बात लिखी। तो कितने सारे इस प्रकार के अपराध होते थे। और इसमें एक कारण और था, मैं आपसे निवेदन करूं, न केवल मात्र नकल की बात है, बल्कि इसमें योग्य व्यक्ति तो रह जाता था और अयोग्य का चयन होता था। उसका एक बहुत बड़ा नुकसान क्या होता था, प्रशासनिक सर्विस को देख लीजिए आप, प्रशासनिक सर्विस में कोई अयोग्य व्यक्ति जाएगा वो न्याय नहीं कर सकता। कॉलेज लेक्चरर है, कोई यूनिवर्सिटी का लेक्चरर है, वहाँ अयोग्य व्यक्ति जाएगा तो क्या पढ़ाएगा। तो एक तो अयोग्य व्यक्ति का सिलेक्शन होने का नुकसान ये होगा कि देश को नुकसान होगा। देश को जिस प्रतिभा की आवश्यकता थी, जिस अच्छे योग्य व्यक्ति की जरूरत थी, वो वहां नहीं पहुंच पाया। दूसरा, योग्य व्यक्ति के साथ में अन्याय हुआ, वो पीड़ित हुआ है, तो उसकी पीड़ा को दूर करने का कोई साधन नहीं था। तीसरा, भ्रष्टाचार को बढ़ावा। तो इससे क्या हो गया कि उस व्यक्ति को न्याय मिलेगा जो व्यक्ति योग्य है, जिसने मेहनत की है, पुरुषार्थ किया है, और जो उसका हकदार था उसको वहां पर पहुंचाने के लिए हक मिलना चाहिए था, उसको हक मिलेगा। साथ में कई साथियों ने कहा कि साहब इसमें दंड की प्रावधान अधिक है, लेकिन हमारे यहाँ तो शास्त्र स्पष्ट कहता है, दंडम शास्यति राजम भय बिन प्रीत नहीं जगमाही। बिना दंड के कभी शासन नहीं चलता है। दंड के भय से ही व्यक्ति अनुशासित होता है और अनुशासन के बिना कभी भी व्यवस्था बन नहीं सकती। तो मैं ये निवेदन करना चाहूंगा कि इस व्यवस्था को प्रयास किया जाए कि स्टेट को भी प्रेरित किया जाए, क्योंकि जो मूल है वो स्टेट के अंदर है। सेंटर में तो जितनी भी परीक्षाएं हैं, यहाँ माननीय मंत्री जी ने इस पेपर में ही दर्शाया है बहुत सारे एग्जाम को कि इन एग्जाम के अंदर हम ये प्रयास करेंगे। यहाँ पर माने इस पेपर के अंदर ये लिख दिया गया है कि जो परीक्षाएं हैं जिनसे संघ लोक सेवा आयोग है, कर्मचारी चयन बोर्ड है, रेलवे बोर्ड है, बैंकिंग कर्मचारी चयन संस्थान है, इसके अतिरिक्त राष्ट्रीय परीक्षा अभिकरण है और अन्य ऐसे प्राधिकरण जो एग्जाम लेते हैं, ये सेंटर के प्राधिकरण है। लेकिन स्टेट के अंदर जो स्थिति है, अभी राजस्थान के अंदर SIT का गठन किया और वहाँ की गवर्नमेंट ने कहा कि हम भी इस प्रकार का बिल लेकर के आएंगे। मैं तो सभी स्टेट के लोगों से भी निवेदन करना चाहूँगा, स्टेट की सरकारों से निवेदन करना चाहूँगा, वहाँ भी इस प्रकार के बिल आने चाहिए ताकि ये जो नकल का धंधा चल रहा है और जो ये इस प्रकार का भ्रष्टाचार हो रहा है ये समाप्त किया जाए और योग्य व्यक्तियों का चयन हो। तो मैं पुनः, क्योंकि बहुत सारी बात लीगल भी बातें लोगों ने कही हैं और भी शंकाएं थी वो व्यक्त की हैं, उनका उत्तर माननीय मंत्री जी देंगे। मैं तो माननीय प्रधानमंत्री जी का और माननीय मंत्री जी का पुनः धन्यवाद करना चाहूँगा कि एक अच्छा बिल लेकर के आए हैं। और आज सबसे बड़ी प्रसन्नता होगी तो मेरे क्षेत्र के अंदर 2 लाख विद्यार्थी जो पढ़ते हैं उनको होगी कि आज भारत सरकार ने हमारे बारे में सोचा है, हमारे भविष्य के बारे में सोचा है। और प्रधानमंत्री जी का जो स्वप्न है 2047 का भारत, वो तभी अच्छा भारत बन पाएगा जब योग्य व्यक्ति वहां पहुंचेंगे, और वो तभी पहुंच पाएंगे जब निष्पक्ष दृष्टिकोण से परीक्षाएं होंगी, ठीक व्यवस्था होगी, अनुचित संसाधनों को रोका जाएगा। तो पुनः आभार व्यक्त करता हूं, धन्यवाद।
Shri S.T. Hasan ji.